हाय दोस्तों, हमारे channel automation fever में आपका स्वागत है। आज के अपने इस वीडियो एपिसोड में Array List को और अच्छे से हम एक्सप्लोर करने वाले हैं, जिसमें हम सीखेंगे कि किसी सीट में लिखी हुई वैल्यूज को Array List में हम कैसे ऐड कर सकते हैं, Array List को रेंज में कैसे राइट करा सकते हैं, कैसे चेक कर सकते हैं कि एक पर्टिकुलर आइटम हमारी Array List में है या नहीं है। Array List को एरे में कन्वर्ट करना सीखेंगे, एक Array List को क्लियर करना या फिर उससे सारे आइटम रिमूव करना सीखेंगे, और साथ ही हम सीखेंगे कि Array List के पर्टिकुलर आइटम की वैल्यू को हम कैसे चेंज या एडिट कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। हम क्या करते हैं, एक Array List बनाते हैं और हमारी सीट वन में कुछ स्टूडेंट के नेम लिखे हुए हैं। इन नेम को हम अपनी Array List में ऐड कराते हैं। अगर आप Array List यूज करना चाहते हैं और आप ऑब्जेक्ट क्रिएट कर रहे हैं अर्ली बाइंडिंग यूज करके, तो आपको अपने VBA के प्रोजेक्ट में एक लाइब्रेरी ऐड करनी होगी जिसका नाम है एम एस कोरलिब। और क्योंकि array list by default VBA का पार्ट नहीं है, तो ये एक एक्सटर्नल लाइब्रेरी है जो आपको ऐड करनी होगी। इसको कैसे ऐड किया जाता है ये हमने अपनी लास्ट वीडियो में बताया है Array List की। तो हम रिकमेंड करेंगे कि इस वीडियो को देखने से पहले आप हमारी उस वीडियो को देख लीजिएगा। उस वीडियो का लिंक हम ऊपर आई बटन पर और नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे। सो चलिए स्टार्ट करते हैं, एक Array List बनाते हैं। उसके लिए सबसे पहले Array List टाइप का हमें एक वेरिएबल बनाना होगा, जिसके लिए हम लिखेंगे डिम, वेरिएबल का नाम हम रख लेते हैं एल एज, और उसके बाद देना है हमें क्लास नेम जो कि है हमारा array list. Array list class का एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करने के लिए या तो हम एज के बाद न्यू कीवर्ड लिख सकते हैं या फिर हम लिख सकते हैं set al equal to new array list. अब जो हमारी ये Array List है इसमें हमें आइटम्स ऐड करने हैं, और आइटम्स कहाँ से ऐड करने हैं? आइटम्स ऐड करने हैं जो हमारी सीट वन में अवेलेबल है, और उसकी रेंज जो है ए टू से लगा के ए सिक्स तक जो भी आइटम्स है वो हमें ऐड करने हैं। तो एक लूप लगा के इस Array List में आइटम्स हम ऐड कर लेते हैं। उसके लिए सेल नेम से एक रेंज टाइप का वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं और फिर लगाते हैं हम फॉर ईच लूप। इसके लिए हम लिखते हैं for each variable name in हमारी रेंज ए टू से लगा के ए सिक्स तक।
और लूप को कर देते हैं फिर नेक्स्ट सेल लिख के बंद। अब हमें क्या करना है, इस लूप के अंदर इस रेंज पर ए टू से ए सिक्स पर जो भी आइटम है उसको हमें ऐड कर देना है अपने Array List में। तो उसके लिए हम लिखते हैं ए एल डॉट ऐड और स्पेस देके हम डाल देंगे रेंज की वैल्यू, जो कि हमें मिल जाएगी सेल डॉट वैल्यू से। इस तरह दोस्तों आप किसी भी रेंज को अपनी Array List में पॉपुलेट करा सकते हैं, अपनी Array List में रेंज के आइटम को आप ऐड कर सकते हैं। अब हम सीखते हैं अगर किसी Array List को आपको क्लियर करने हो, उसके सारे आइटम्स आपको Array List से रिमूव करने हो तो वो कैसे करेंगे। उसके लिए सबसे पहले अभी हम देखते हैं कि Array List में आइटम कितने हैं। तो मैसेज बॉक्स में हम Array List के जितने भी आइटम हैं उनको करा लेते हैं हम प्रिंट। उसके लिए हम message box space A L dot count लिख के इस कोड को रन करें तो अभी आप देखोगे फाइव आइटम्स हमारी इस Array List में अभी अवेलेबल है। पर अगर हमें सारे आइटम एक साथ इसके डिलीट करने हो, एक साथ Array List से सारे आइटम क्लियर करने हो, तो उसके लिए हमें यूज करना है ए एल डॉट क्लियर। और इतना लिखने के बाद हम कोड रन करें तो आप देखो अभी Array List में हमारे कितने आइटम बचे हैं, जीरो। मतलब Array List से जितने भी आइटम थे वो सारे एक साथ क्लियर हो गए हैं। ऑलराइट दोस्तों, इतना क्लियर है ना? अगर यहाँ तक आपको कुछ भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं और ये सीखते हैं कि Array List में हमने कुछ आइटम पॉपुलेट करा दिए हैं, फिर हमको ज़रूरत महसूस होती है कि Array List की किसी वैल्यू को हमें चेंज करना है। जैसे मान लीजिए हमने ये रेंज है, इसके आइटम अपनी Array List में अभी पॉपुलेट करा रखे हैं, पर हमको ज़रूरत पड़ती है कि इसका जो सेकंड आइटम है तरुण, जो कि Array List की पहले इंडेक्स पर है, इसको चेंज करना है रानी से, इसकी वैल्यू को चेंज करनी है, तो उसको कैसे करेंगे चलिए देखते हैं। उसके लिए हम लिखेंगे ए एल डॉट आइटम और आइटम के अंदर दे देंगे वो इंडेक्स जिसकी हमें वैल्यू चेंज करनी है, वो है हमारी वन इक्वल टू जो भी वैल्यू हमें चेंज करनी है, जैसे हमें रानी करनी है तो इसे कर देंगे हम रानी, या फिर आप सीधा ऐसे भी दे सकते हैं, ए एल डॉट आइटम लिखने की जरूरत नहीं है, आप ए एल और उसके अंदर इंडेक्स दे सकते हैं। नीचे वाले कोड को अभी हम कर देते हैं कमेंट। और अब क्या करते हैं, मैसेज बॉक्स में हम ए एल की पहली पोजीशन को प्रिंट करा के देखते हैं। सो अब मैं कोड रन करूं तो आप देखोगे जो हमारी Array List है उसकी पहली पोजीशन पर अब रानी शो हो रहा है। पर अगर इस लाइन को हम कमेंट कर दें, इसके आगे एक सिंगल कोट लगा के और फिर कोड रन करें, तो अब पहली पोजीशन पर तरुण आ रहा है।
सो, दोस्तों इस तरह आप Array List की किसी भी आइटम की वैल्यू चेंज कर सकते हैं। आप Array List देंगे और ब्रैकेट में उसकी पोजीशन दे देंगे, जिस भी पोजीशन की आपको वैल्यू चेंज करनी है इक्वल टू लगा के वो वैल्यू लिख देंगे जो आपको चेंज करनी है। इस तरह आसानी से आप अपने Array List के किसी भी आइटम की वैल्यू चेंज कर पाएंगे। ओके, अब ये देखते हैं कि अगर हमें चेक करना है कि कोई पर्टिकुलर वैल्यू हमारी Array List में अवेलेबल है क्या नहीं, वो कैसे करते हैं, वो भी बहुत आसानी से कर सकते हैं हम। उसके लिए हमें एक कंटेन्स मेथड मिलता है। तो अगर हमें चेक करना हो कि कोई वैल्यू Array List में है या नहीं, उसके लिए हम कंटेंट्स के अंदर वो वैल्यू पास कर देंगे। जैसे मान लीजिए हम चेक करते हैं कि तरुण हमारी Array List में अवेलेबल है क्या नहीं, तो उसके लिए हम लिखेंगे ए एल डॉट कंटेन्स और ब्रैकेट में दे देंगे तरुण। ये ट्रू या फॉल्स वैल्यू रिटर्न करेगा, उसको हम मैसेज बॉक्स में प्रिंट करा देंगे। तरुण हमारी Array List में अभी अवेलेबल है तो इसको ट्रू रिटर्न करना चाहिए। कोड रन करें तो आप देखो मैसेज बॉक्स में हमको ट्रू डिस्प्ले हो रहा है। पर अगर यहाँ पर कोई ऐसा नाम हम दे जो कि हमारी Array List में अवेलेबल नहीं है और फिर कोड रन करें तो हमको फॉल्स मिलने वाला है। इसके अलावा हम ये भी चेक कर सकते हैं कि कोई पर्टिकुलर आइटम एरे की किस इंडेक्स पर है, उसके लिए हमें इंडेक्स ऑफ मेथड का यूज करना होता है। चलिए देखते हैं। जैसे कि हम चेक करते हैं अली जो है हमारी Array List के किस इंडेक्स पर अवेलेबल है, तो मैसेज बॉक्स में हम इसकी इंडेक्स को प्रिंट कराते हैं। इसके लिए लिखते हैं message box space A L dot index of, इसके अंदर पहले देंगे जो वैल्यू हमको Array List में चेक करानी है कि किस वो पोजीशन पर है, और दूसरा सर्चिंग कौन सी इंडेक्स से स्टार्ट करानी है। हम जीरो ही इंडेक्स से सर्चिंग स्टार्ट कराने वाले हैं। पहली जो लाइन थी इसको कमेंट कर देते हैं। इसके बाद कोड रन करें तो आप देखो हमारी जो वैल्यू है अली वो हमारी Array List की सेकंड पोजीशन पर अवेलेबल है। अब सबसे लास्ट में हम ये सीखते हैं कि Array List को हम किसी सीट में कैसे राइट करा सकते हैं। सो मान लीजिए हम डी वाले कॉलम में Array List की वैल्यू को राइट कराएंगे, वो सीखते हैं उसको हम कैसे करते हैं। सो इसके दो तरीके हो सकते हैं। पहला कि हम Array List से एक एक आइटम गेट करें और एक एक सेल में राइट कराते चले जाएं लूप के अंदर, या दूसरा तरीका हो सकता है Array List को हम एरे में कन्वर्ट करें और डायरेक्ट हम अपनी एक्सेल की सीट में उस एरे को राइट करा दें। तो हम दूसरा तरीका सीखते हैं, वो इजी है, एक ही लाइन में हमारा काम हो जाएगा।
Array list को किसी सीट में कॉपी करवाने के लिए हमको देनी होगी वो रेंज जिसमें हमें Array List को राइट कराना है। सो वो है हमारी सीट वन में, इसमें एक ही सीट है इस फाइल में, तो हम देंगे सीट वन डॉट रेंज डी वाले कॉलम में हमें लिखना है, तो हम लिखेंगे डी वन डॉट रिसाइज। पहले हम कॉलम में लिखवाते हैं Array List की वैल्यू, इसके बाद रो में लिखवाएंगे, तो रो को हम वन रहने देते हैं। कॉलम में लिखवाने के लिए हम कॉलम साइज दे देंगे ए एल डॉट काउंट, जितने भी हमारे Array List में काउंट है इक्वल टू। अब Array List को किसी रेंज में लिखवाने के लिए हमको Array List को चेंज करना होगा एरे में, Array List को एरे में कन्वर्ट करना होगा। उसके लिए हम लिखेंगे Array List जो कि है हमारी A L dot to array. इस कोड को रन करें तो जो भी हमारे Array List की वैल्यू है वो कॉलम में राइट हो जाएगी। कोड को रन करते हैं, एक्सेल की सीट पे आके देखते हैं तो हमने ये कॉलम में सारी Array List की वैल्यू लिखवा दी है। अगर हमें रो में लिखवानी हो तो कैसे करेंगे, उसके लिए हम रो को कर देंगे ए एल डॉट काउंट और कॉलम को कर देंगे वन, और इसके अलावा जो हमारी Array List है, जो एरे में हमने कन्वर्ट करी है, इसको हम ट्रांसपोज कर लेंगे। उसके लिए हम वर्कशीट फंक्शन यूज करेंगे ट्रांसपोज। सिर्फ इतना करना है। इतना करने के बाद अगर आप कोड को रन करें और एक्सेल पे आके देखें तो हमने आसानी से अपनी Array List को एक्सेल की सीट में कॉपी करा लिया है। सो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। आज की इस वीडियो में हमने सीखा कि एक सीट से हम वैल्यूज एक Array List में कैसे पॉपुलेट करा सकते हैं, कैसे Array List को क्लियर करा सकते हैं, साथ ही Array List को हम किसी सीट में कॉपी कैसे कर सकते हैं और Array List की किसी इंडेक्स की वैल्यू को हम चेंज या एडिट कैसे कर सकते हैं। आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में हमको ज़रूर बताइएगा। हमारी इस वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में मुलाकात होगी। बाय।